बीबीसी दुनिया में आज देखिए, क्या श्रीलंका की तरह हो सकता है पाकिस्तान का हाल? खस्ताहाल अर्थव्यवस्था और आसमान छूती महंगाई, क्या पाकिस्तान में पैदा हो सकते हैं श्रीलंका जैसे हालात? दिखाएंगे वहां से खास रिपोर्ट। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Sarika Singh. पाकिस्तान की खाली होती तिजोरी का पाकिस्तान के लोगों पर क्या पड़ रहा है असर, बात कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। यूक्रेन के पूर्वी फ्रंट में चल रही है भीषण लड़ाई। खारकीव और दोनेत्स्क के अधिकारियों के मुताबिक रूस की सेना कर रही है जबरदस्त गोलीबारी, कुछ आम लोगों के मारे जाने की खबर। लड़ाई के बीच यूक्रेन के कई मंत्रियों और सरकारी अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप। राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने अपने मंत्रिमंडल से कई लोगों को हटाया। बीबीसी की खास रिपोर्ट में दिखाएंगे कैसे एक पत्रकार की मुहिम से भ्रष्टाचार की बात सामने आई। इसराइल ने किया गजा पट्टी पर हवाई हमला। फलस्तीनी चरमपंथियों को निशाना बनाकर किए गए हमले। वेस्ट बैंक में इसराइल की रेड के बाद बढ़ा था तनाव। फलस्तीनी ग्रुप ने कहा बदला लेने की बात। कुदरती आपदा से दुनिया के दो देश बेहाल। न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में बाढ़ की वजह से इमरजेंसी का ऐलान। अफ्रीकी देश मेडागास्कर में भी बारिश और तूफान की तबाही। 16 लोगों की मौत, कई लापता, 16,000 विस्थापित। नाजी अत्याचार की याद में आज मनाया जाता है holocaust डे। बीबीसी की खास रिपोर्ट में मिलाएंगे इस यातना के गवाह बने लोगों से जिन्होंने खोया अपनों को। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। भारत का पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान इकोनॉमिक फ्रंट पर कई चुनौतियों से जूझ रहा है। वहां का विदेशी मुद्रा भंडार तेजी से खाली हो रहा है। कई मुल्कों से कर्ज लेने के बावजूद वहां के हालात बेहद खराब हैं और आसमान छूती महंगाई लोगों की कमर तोड़ रही है। कैसे पाकिस्तान इस भंवर से निकल पाएगा या क्या वहां हालात श्रीलंका जैसे हो जाएंगे? इसी के बाद खबर स्टोरी में। और एक्सपर्ट्स के मुताबिक shehbaz sharif सरकार देश को इस हालात से बाहर निकालने के लिए ठोस कदम ना उठाकर पॉपुलिस्ट मेजर्स ले रही है, जिससे संकट और गहराने की आशंका बढ़ती जा रही है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसे हालात पैदा ही क्यों हुए? देखिए इस्लामाबाद से बीबीसी संवाददाता शुमाइला जाफरी की रिपोर्ट।
क्वेटा के गुल मोहम्मद अपने छह बच्चों के साथ गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे हैं। वो कहते हैं, मुश्किलें तो पहले भी बहुत थीं, पर अब होने वाली महंगाई ने दाल रोटी भी छीन ली है।
एक दाल है, एक चावल है, जो पहले साठ रुपए में, सत्तर रुपए में, तीस रुपए में बिकते थे, अभी वो भी एक सौ बीस, एक सौ तीस, डेढ़ सौ रुपये हो गया। अभी वही भी मुझे नहीं मिलता कि मैं अपना बच्चों को खिलाऊं, खुद ही मैं बेरोज़गार हूँ। एक ऐसे जगह पे हूँ कि यहाँ तो नहीं गैस है नहीं बिजली है, फिर तीन बच्चे माजूर मेरे पास पड़े हैं।
Pakistan में ये घर घर की कहानी है। कहीं लोड शेडिंग के खिलाफ विरोध हो रहा है तो कहीं आटे का बहरान है और कहीं बिजली और गैस के बढ़ते हुए बिलों ने लोगों के लिए कठिनाइयां पैदा कर दी हैं। इस सारे संकट में सरकार अक्षम दिखाई देती है और इमरान खान दिन रात पाकिस्तान के डिफॉल्ट होने की चेतावनी दे रहे हैं।
एक तरफ बेरोजगारी और दूसरी तरफ महंगाई और मजीद और महंगाई, ये जो कॉम्बिनेशन है ये बड़ा खतरनाक है इस मुल्क के लिए। क्यों खतरनाक है? श्रीलंका में इसी तरह का सिनारियो हुआ था। अगर ये आबादी के अंदर इसी तरह का इंतशार शुरू हो गया जो श्रीलंका में था, मैं ये आपको मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, कोई कंट्रोल नहीं कर सकेगा।
पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था बहुत हद तक इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और चीन, सऊदी अरब और यूएई जैसे दोस्त मुल्कों के सहयोग पर आश्रित है। आईएमएफ की तरफ से कर्जे के अगले प्रोग्राम पर क्लैरिटी ना होने की वजह से ही नौबत यहां तक पहुंची है कि पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स पाँच अरब डॉलर से भी कम रह गए हैं और इसके ख़जाने में सिर्फ कुछ ही हफ्तों की इंपोर्ट्स के डॉलर्स बचे हैं। विश्लेषक मानते हैं कि पाकिस्तान का डिफॉल्ट रिस्क बहुत बढ़ चुका है, लेकिन सरकार कोई और ही कहानी सुना रही है।
1.1 बिलियन ये गैर मुल्की है और कमर्शियल लोन्स हैं और इसके अलावा कोई साढ़े तीन बिलियन के करीब जो है वो मल्टीलैटरल्स के लोन्स हैं और दूसरे लोन्स हैं जो हमें वापस करने। बहुत सारे एनालिस्ट जो जो इसके ऊपर कमेंट्री कर रहे हैं और मनफी किस्म का एक इम्प्रेशन दे रहे हैं वो ठीक नहीं है और डेट रीपेमेंट की सूरत हाल पूरी तरह हमारे कंट्रोल में और इंशाल्लाह हम आने वाली पेमेंट्स को भी ऑन टाइम पूरा करेंगे।
पिछले साल आने वाली बाढ़ ने भी आर्थिक मंदी में इजाफा किया। हाल ही में जिनीवा में एक अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के लिए तकरीबन 10 अरब डॉलर के प्रोजेक्ट लोन्स का वादा किया गया, लेकिन इन वादों को पूरा होने में काफ़ी वक्त लग सकता है। आर्जी तौर पर आर्थिक स्थिति संभालने के लिए प्रधानमंत्री shehbaz sharif ने यूएई का दौरा भी किया, जहां से उन्हें 2 अरब डॉलर कर्ज का रोल ओवर जबकि 1 अरब डॉलर नया कर्जा मिला।
Everything is totally worked out. हर चीज़ की जो प्लानिंग हमारे हाथ में है और everything is in order, nothing to worry. मैं सिर्फ क्लैरिफाई ये करना चाहता हूँ कि मैं यही दुआ कर सकता हूँ कि अल्लाह ताला इन लोगों को हदायत दें। ये चाहते क्या हैं, हर वक्त डिफ़ॉल्ट का एक इन्होंने गर्दान पकड़ी हुई थी।
सरकार की तसल्लियों के बावजूद आईएमएफ की तरफ से अगला प्रोग्राम मिलने की कोई कमिटमेंट नहीं मिल पा रही, जिसकी बड़ी वजह है इसकी कड़ी शर्तें, जो कहती हैं कि जनता को दी हुई सब्सिडीज को वापस लिया जाए और नए टैक्स लगाए जाएं। एक ऐसा फैसला जिसका बोझ shehbaz sharif की पहले ही से कमज़ोर सरकार उठाने के काबिल नहीं और जिसकी कीमत उन्हें अगले इलेक्शन में अदा करना पड़ सकती है। Shumaila Jafri, BBC News, Islamabad.
तो क्या पाकिस्तान पर वाकई दिवालिया होने का खतरा मंडरा रहा है? यही समझने के लिए शुमाइला जाफरी ने बात की इस्लामाबाद में मौजूद आर्थिक मामलों के जानकार साकिब शेरानी से।
Pakistan के हालात मईशत के ऑब्वियसली काफ़ी संजीदा हैं और इस तरफ Pakistan बढ़ रहा है क्योंकि जो फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं या जो ज़र मुबादला के ज़ख़ायर हैं Pakistan के, वो तकरीबन इस पेस पे जो Pakistan ने अभी सारी रोकी हुई हैं इंपोर्ट्स और कैपिटल कंट्रोल्स लगाए हुए हैं, इस पेस पे तकरीबन चार महीने मैक्सिमम तीन से चार महीने और लास्ट कर सकते हैं। तो अगर आईएमएफ के साथ इतने इस अरसे में डील नहीं हुई Pakistan की, तो फिर Pakistan डिफ़ॉल्ट की तरफ ज़रूर जाएगा।
तो अभी Pakistan ने क्या एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए हुए हैं डॉलर को और रिजर्व्स को कंट्रोल करने के लिए?
देखिए, Pakistan में एक वसी पैमाने पे एक वाइड रेंजिंग जो है इंपोर्ट पेमेंट्स को रोका हुआ है, इंपोर्ट्स को। तो बहुत सारे जो इंपोर्टर्स हैं वो अपने एलसीज नहीं खोल पा रहे हैं, यानी कि बाहर से वो चीज़ें मंगवा नहीं पा रहे हैं, अलाउ नहीं है उनको कि डॉलर्स ताकि बाहर से बाहर ना जाए Pakistan से। फिर इसके अलावा कैपिटल कंट्रोल्स हैं, यानी कि जो कंपनीज़ यहाँ बाहर की काम कर रही हैं उनकी पेमेंट्स अगर बाहर उन्होंने भेजनी है, अपने प्रॉफिट्स हैं, डिविडेंड्स हैं, रॉयल्टी की पेमेंट्स हैं, फ्रेंचाइज फ़ीस हैं, ये सारा कुछ रुका हुआ है।
ये हालात इस हद तक पहुँचे कैसे?
हम सिर्फ बाहर की जो एनवायरनमेंट है उसका शिकार नहीं है, ये हमारी इंटरनल पॉलिसीज़ का भी बहुत बड़ा इसमें दखल है, और सिर्फ इस हुकूमत की नहीं, पिछली कई हुकूमतों की।
आईएमएफ के साथ मामलात क्यों तय नहीं पा रहे?
ज़्यादातर ये सियासत की नज़र हुआ हुआ है। इस हुकूमत के लिए एक जब ये आए तो इन्होंने कुछ जो इकदाम शुरू में करने पड़े इनको, पेट्रोलियम की प्राइसेस बढ़ाई Pakistan में बहुत, आपको पता है अबाउट फिफ्टी परसेंट बढ़ी, फिर इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस बढ़ाई। तो ये हुकूमत जो है फिर क्योंकि पॉलिटिकली इसको इतनी फिर ज़ाहिर बात है मार पड़ना शुरू हो गई, क्रिटिसिज्म हुई, तो ये बैकफुट पे चली गई। और जो मज़ीद इकदाम लेने हैं आईएमएफ प्रोग्राम को बहाल करने के लिए, जो प्रायर एक्शन है उनकी, वो पहले राउंड से भी ज़्यादा तकलीफ़ दें। मतलब पेट्रोलियम प्राइसेस के ऊपर अब सेल्स टैक्स लगाना है, गैस की प्राइसेस में बहुत बड़ा एक इजाफ़ा करना है, फिर इलेक्ट्रिसिटी में की नरखों में टैरिफ्स में और इंक्रीजेस करने हैं। तो अब ये हुकूमत इस इन चीज़ों से अपनी इलेक्शन प्रॉस्पेक्ट्स की वजह से कि वो और मज़ीद ख़राब ना हो, इसकी वजह से पीछे हटी हुई है।
फिर क्या सूरत हाल बनेगी अगर हम आईएमएफ को कन्विंस नहीं कर पाते और वापस प्रोग्राम में नहीं जा पाते आईएमएफ?
जो अदायगियाँ हो रही है जून के बाद डेट पेमेंट्स की, वो भी हमें डिफ़ॉल्ट करनी पड़ेंगी। और इम्पोर्ट्स के लिए Pakistan, जैसे श्रीलंका के साथ हुआ पिछले साल मार्च के बाद, आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज उनके पास ना खुराक के लिए, फूड के लिए, एसेंशियल आइटम्स के लिए, मेडिसिन के लिए या इवन ना पेट्रोलियम के लिए उनके पास पैसे नहीं थे इंपोर्ट करने के लिए। तो खुदा ना खास्ता अगर Pakistan इसी उस पर चलता रहा तो फिर अल्टीमेटली वो सूरत हाल भी हो सकती है।
और वक्त एक ब्रेक का है, ब्रेक के बाद दिखाएंगे लड़ाई के अलावा और किस मोर्चे पर जूझ रहे हैं यूक्रेनी राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की। बीबीसी दुनिया में अब भी बहुत कुछ है बाकी। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Sarika Singh. इसराइल ने गजा में हवाई हमले किए हैं और कहा है कि ये हवाई हमले फ़लस्तीनी चरमपंथियों के खिलाफ किए गए हैं। उसने ये भी कहा है कि इसराइल पर किए गए रॉकेट हमले का बदला लेने के लिए ये कार्रवाई की गई है। इसराइल ने कहा है कि उसने एक रॉकेट फैक्ट्री को बम से उड़ा दिया जिसे हमास चलाता था। हमास वो समूह है जिसके पास गजा का नियंत्रण है। इसराइल ने बताया कि उसके मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने कई फ़लस्तीनी रॉकेट्स को रोक दिया। इससे पहले गुरुवार को वेस्ट बैंक के जेनिन कैंप में इसराइली सेना की छापेमारी में नौ फ़लस्तीनियों की मौत हो गई थी। फ़लस्तीनी समूहों का कहना है कि मरने वालों में फाइटर्स के साथ साथ आम लोग भी शामिल थे और वो इसका जवाब देंगे। इसराइली सुरक्षा बलों ने कहा है कि वो जेनिन के रिफ्यूजी कैंप में हथियारबंद समूह इस्लामिक जिहादी के सदस्यों को गिरफ्तार करने गए थे, जिन पर उन्होंने बड़े हमले की योजना बनाने का आरोप लगाया है। और रमल्ला से ज्यादा जानकारी दे रहे हैं बीबीसी के मध्य पूर्व संवाददाता टॉम बेटमैन।
I think what happens next will crucially depend on two things.
मुझे लगता है कि आगे जो कुछ भी होगा वो दो बातों पर निर्भर करेगा।
One is the Palestinian reaction when it comes to what the official Western Bank Palestinian Authority PA President Mahmoud Abbas said that he would end any kind of security coordination with the Israelis.
पहला, फ़लस्तीनी पक्ष की प्रतिक्रिया। फ़लस्तीनी अथॉरिटी के नेता महमूद अब्बास ने कल कहा था कि वो अब इजरायलियों से सिक्योरिटी कोऑर्डिनेशन नहीं करेंगे और ये बहुत अहम है क्योंकि इसकी वजह से वेस्ट बैंक में कुछ हद तक स्थिरता बनी रहती है।
Now that's really important because uh, it's something that brings a degree of stability to the West Bank, although um, Palestinians uh, don't like this.
हालांकि फ़लस्तीनी लोगों को ये पसंद नहीं है। और दूसरी बात है कि इसराइल अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के मामले में क्या करेगा। अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन सोमवार को आ रहे हैं। वो इसराइली और फ़लस्तीनी नेताओं से बात करेंगे।
Uh, and then the other factor, I think, is what you know, the Israelis do vis-a-vis international community.
वो शांति बनाए रखने की अपील करेंगे।
So we have, uh, as you say, Antony Blinken, Secretary of State, coming on Monday.
पर मुझे लगता है कि आने वाले महीनों में तनाव और बढ़ने की आशंका है, चाहे यरूशलेम में हो या कहीं वेस्ट बैंक में।
He'll talk to both Israeli and Palestinian leaders. They will urge.
और अब बात यूक्रेन की। रूस के साथ लगभग एक साल से चल रही लंबी जंग के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के लिए एक और चुनौती आई है। उनके आला अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। आरोपों के बाद राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने अपने मंत्रिमंडल से कई लोगों को हटा दिया है। ज्यादा जानकारी बीबीसी संवाददाता जेम्स वाटरहाउस की इस रिपोर्ट में।
साल 2019 में यूक्रेन के नए राष्ट्रपति ने भ्रष्टाचार पर नकेल कसने का वादा किया। ये यूक्रेन के लिए नए दौर की शुरुआत थी।
І моє обрання доводить, громадяни втомилися від досвідчених системних надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей, можливостей підкатів, потоків дерибанів.
My election has proved that citizens are tired of experienced politicians who over the past 28 years created a country of opportunities, opportunities to steal, bribe and loot.
और अब साल 2023 में भी यूक्रेन की राजनीति उन्हीं सब आरोपों के दौर से गुजर रही है। यूक्रेन के राष्ट्रपति की देखरेख में दर्जनों इस्तीफे या कहें कि लोगों को पद से हटाने की प्रक्रिया हुई। एलेक्सी सिमेनेंको ने अपना पद स्पेन में छुट्टियां बिताने के बाद छोड़ा। छुट्टियां ऐसे समय जब ज्यादातर आदमी देश नहीं छोड़ सकते। वैसे लजिस्की को तब निकाला गया जब उन्हें कथित तौर पर तीन लाख सत्तर हजार डॉलर से ज्यादा की घूस लेने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। हालांकि वो इससे मना करते हैं। क्रिलो टिमोशेंको राष्ट्रपति कार्यालय के उपाध्यक्ष थे। उन्होंने तब पद छोड़ा जब उनके अमीर रहन सहन की रिपोर्टें सामने आईं। ये सब खबरें इस शख्स ने दी, मिखाइलो टकैच, जो न्यूज वेबसाइट यूक्रेन्स का प्रवाडा के लिए काम करते हैं।
Якщо походження коштів
अगर पैसे के स्रोत का पता नहीं तो लोग गाड़ियां और बड़े बंगले अपने करीबी या रिश्तेदारों के नाम पर रजिस्टर करवाते हैं। लोगों पर अपनी संपत्ति का ब्यौरा देने का प्रावधान ही नहीं है। मुझे लगता है कि सरकारी अधिकारी जब कोई कदम उठाए तो आम लोगों को उसके बारे में पता होना चाहिए।
टिमोशेंको ने कहा कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया, पर मिखाइलो की खबर ने पूरी सरकार को हिला दिया है।
ці останні рішення президента.
राष्ट्रपति के ताज़ा फैसले ये बताते हैं कि सरकार के आला अधिकारियों पर भी जिम्मेदारियां तय होंगी और ये संदेश भी जाएगा कि वो लोग आम जनता के साथ नहीं खेल सकते। हम देश हित में बात कर रहे हैं, जो बहुत ज़रूरी है।
This has already been a war that has taken so
जंग ने पहले ही कई लोगों से बहुत कुछ छीन लिया है। कुछ इलाकों में जंग अब भी जारी है और लोग उससे उबरने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बीच यूक्रेन की राजनीति में अगर भ्रष्टाचार की बातें सामने आने लगें तो इससे देश की राजनीति में काफी तबाही होगी। राजधानी किएव के बाहर बिजली लौट रही है, जिससे इवाना अपना बेकरी का काम फिर से कर पा रही हैं।
मुझे ये पसंद नहीं। अच्छा होगा अगर ये पैसा यूक्रेन की मदद के लिए जाए, बजाय किसी की जेब में जाने से। शायद हमें उन सबको हटाने की ज़रूरत है जो कई सालों से पद पर बने बैठे हैं। वो अपना पेट इसी से भरते हैं।
इकतीस साल पहले जब यूक्रेन आजाद हुआ, तब से भ्रष्टाचार देश को अपनी गिरफ्त में लिए हुआ है। अब जब पूरी दुनिया की नजर यूक्रेन पर है और उसे अरबों रुपए की अंतर्राष्ट्रीय मदद मिल रही है, ऐसे में उसकी ऐसी खबरों पर कार्रवाई को बड़ी बारीकी से देखा जाएगा।
और वक्त एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद यहूदी नरसंहार के चश्मदीदों ने बताया कैसे मारा गया था उनके अपनों को। इस बारे में बात एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Sarika Singh. शुक्रवार 27 जनवरी यानी आज का दिन, और इस दिन को holocaust मेमोरियल डे के तौर पर मनाया जाता है। holocaust यानी यहूदी नरसंहार, जिसमें नाजियों ने 60 लाख यहूदियों की हत्या कर दी थी। लेकिन गुजरते वक्त के साथ उन लोगों की संख्या कम होती जा रही है जो उस दौरान दी गई यातनाओं के गवाह हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता अली मकबूल की रिपोर्ट।
यह है मैनफ्रेड गोल्डबर्ग और उनके छोटे भाई हरमन। holocaust के दौरान दोनों को उनकी मां के साथ पकड़कर यातना शिविरों में भेजा गया था।
वो एक प्यारा सा छोटा लड़का था, लेकिन दुख की बात है कि सिर्फ नौ साल की उम्र में उसकी हत्या कर दी गई। मुझे अभी भी याद है मेरी माँ अपने छोटे बेटे की मौत पर किस तरह बिलख बिलख कर रो रही थी। लेकिन अगली ही सुबह मुझे और मेरी माँ को लाइन में लगकर काम पर ऐसे जाना पड़ा जैसे कुछ हुआ ही नहीं।
Had to line up the following morning and Go to work as though nothing had happened.
हरमन उन लगभग 60 लाख यहूदियों में से एक थे जिनकी हत्या कर दी गई थी।
ये अक्टूबर नवंबर में साल 1945 की बात होगी।
मैनफ्रेड इस दौरान जीवित बच निकले और ये छूटने के कुछ ही महीनों बाद उनके जैसे एक और व्यक्ति जिगी शिपर के साथ उन्हीं की तस्वीर है।
An incredible bond
हमारे बीच एक अलग ही रिश्ता था, जिस तरह हम मिले और रिश्ता मजबूत हो गया।
because of the way we met and bonded.
ये दोस्ती से भी अलग था।
जिगी का ये इंटरव्यू साल 2020 में लिया गया था, जिसमें वो यातना शिविर के गार्ड्स के बारे में बता रहे हैं।
There were doctors, lawyers, engineers
उनमें डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और वकील शामिल थे।
were there,
वो शाम को घर जाते थे और आराम से अपनी बीवी बच्चों के साथ डिनर करते थे, म्यूजिक सुनते थे और वो जानते थे कि दिन में क्या करके आए हैं।
knowing what they did daytime.
किशोर उम्र में मैनफ्रेड और जिगी ने गुलामी का बुरा दौर एक साथ बिताया, लेकिन कुछ ही दिनों पहले जिगी ने दुनिया को अलविदा कह दिया और holocaust का एक गवाह कम हो गया। मैनफ्रेड को लगता है कि उनके जिगरी दोस्त जिगी को श्रद्धांजलि देने का सबसे अच्छा तरीका ये होगा कि अब कभी भी कोई holocaust जैसी घटना ना हो।
और बढ़ती महंगाई का असर सिर्फ इंसानों की जिंदगी पर ही नहीं पड़ रहा, बल्कि जानवरों पर भी पड़ रहा है। कई जानवर बेघर हो गए हैं और ये हुआ है ब्रिटेन में बढ़ती महंगाई की वजह से। लॉकडाउन के दौरान अकेलेपन से बचने के लिए कईयों ने जानवर पाले, लेकिन अब उन्हीं को घर से बाहर छोड़ रहे हैं। जानवरों को रेस्क्यू करने वाले सेंटर्स के पास भी भीड़ बढ़ गई है और बाकी जानवरों को रखना मुश्किल हो रहा है। और आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। बीबीसी दुनिया में फिलहाल इतना ही।